नमस्कार, वेलकम, स्वागत। रणतंत्र देख रहे हैं आप, मैं हूं रौनक। कल से शुरू होने वाला है हमारा साल का आखिरी इंटरनेशनल cricket मैच, जो कि हमारे लिए काफी स्पेशल होने वाला है, क्योंकि न्यूजीलैंड, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया हमने फतेह कर लिया है, लेकिन साउथ अफ्रीका में अभी तक टेस्ट सीरीज हमने नहीं जीती है। हम अगर ये दो टेस्ट मैचों की सीरीज जीत जाते हैं तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट्स टेबल में तो हमें फायदा मिलेगा ही, हर मैच के बाद मिलता ही है वैसे, लेकिन वो इसलिए भी ऐतिहासिक जीत रहेगी क्योंकि ये कारनामा साउथ अफ्रीका में हम पहली बार करेंगे। अगर ऐसा होता है तो इस साल 2024 की बड़ी हाईलाइट में से एक हो जाएगा। लेकिन साल 2023 की indian cricket की सबसे बड़ी हाईलाइट क्या रही, आइए आपको इस वीडियो में बताते हैं। बाकी आप भाई को हैप्पी बर्थडे भी विश कर सकते हो, क्योंकि आ मेरा happy birthday, oh thank you very much, advance में बोल रहा हूं मैं आपको। हाईलाइट नंबर पांच, विमेंस cricket. अगर ये कहा जाए कि एक टीम जिसने 2023 में फट्टे चक दिया है तो भैया वो टीम होगी भारतीय महिला cricket टीम। अभी कल ही हमारी लड़कियों ने एक ऐतिहासिक टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया को हराया। इससे जस्ट पहले हमारी इसी टीम ने इंग्लैंड महिला cricket टीम को भी टेस्ट में हराया था। 2023 चीन में हुए एशियाई गेम्स में इस टीम ने गोल्ड मेडल हासिल किया, और गोल्ड तो सिर्फ जीता है, लड़कियां तो हमारी हीरा है। इस पूरे साल इन सब ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी, चाहे स्नेहा राणा हो या स्मृति मंधाना या फिर जेमिमा रॉड्रिक्स, सबका रिपोर्ट कार्ड 10 में 10 है। साल 2023 महिला cricket के लिए इसलिए भी जबरदस्त रहा क्योंकि पहली बार विमेंस प्रीमियर लीग का आयोजन किया गया जिसमें मुंबई की जीत हुई। हाईलाइट नंबर चार, मोहम्मद सिराज का एशिया कप फाइनल में श्रीलंका के खिलाफ प्रदर्शन। मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो एशिया कप फाइनल देखने के लिए दिल्ली से श्रीलंका गए थे। बढ़िया होटल बुक कराया था, मुश्किल से टिकट का जुगाड़ किया था, लेकिन एशिया कप का फाइनल उतनी देर भी नहीं चल पाया जितनी देर दिल्ली से कोलंबो की फ्लाइट चलती होगी। और कोई ये सोचकर होटल से देर से निकला होगा कि भैया इंडिया की तो दूसरी बैटिंग है, होटल में ही रह गया होगा, क्योंकि मोहम्मद सिराज ने तूफानी स्पेल में लंका की लंका लगा दी। सिराज ने पूरी टीम को मात्र 50 पर निपटा दिया और टीम इंडिया ने इक्यावन रन का शगुन छह ओवर में चढ़ाकर एशिया कप जीत लिया। पर्सनली मुझे मोहम्मद सिराज का यह स्पेल साल का बेस्ट स्पेल लगा। जी हां, वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में मोहम्मद शमी के स्पेल से भी बेहतर। हाईलाइट नंबर तीन, Dhoni और जडेजा की झप्पी। ipl फाइनल चल रहा था, फाइनल ऑलरेडी एक दिन लेट हो रहा था क्योंकि अहमदाबाद में बारिश हो रही थी और अगले दिन भी बारिश ने इतनी दखलंदाजी करी कि मैच 12 बजे के पार चला गया था, रात के डेढ़ बजे के आसपास बज रहे होंगे। चेन्नई को फाइनल जीतने के लिए दो गेंदों में दस रन चाहिए थे। दो गेंद में दस रन बहुत होते हैं इतने बड़े वाले प्रेशर मैच में। सबने उम्मीद छोड़ दी होगी सिवाय जडेजा के, जिन्होंने मोहित शर्मा के आखिरी ओवर में एक चौका और एक छक्का लगाकर चेन्नई को रिकॉर्ड ब्रेकिंग पांचवां खिताब जितवा दिया। और ये इतना स्पेशल मोमेंट था कि आमतौर पर Dhoni जो उतने ही एक्सप्रेशंस देते हैं जितने सालार में प्रभास ने दिए हैं, वो, वो भी इमोशनल हो गए और उन्होंने जडेजा को झप्पी देकर गोदी में उठा लिया। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये इस साल की सबसे आइकॉनिक तस्वीरों में से एक है। आगे बढ़ते हैं हाईलाइट नंबर दो, इंडिया में world cup, one day world cup 12 साल बाद इंडिया लौटा और क्या जबरदस्त क्रेज रहा। घर पर हो रहे वर्ल्ड कप की बात ही कुछ और होती है। 12 साल पहले जो वर्ल्ड कप था वो भी बहुत स्पेशल रहा और ये वाला भी जबरदस्त था। पूरे देश में वाइब सिर्फ एक ही थी, वर्ल्ड कप घर लाना है। टिकट का स्कैम हुआ, बीसीसीआई और टिकटिंग पार्टनर्स को गालियां पड़ी, लेकिन जिनको स्टेडियम का टिकट मिला उन्होंने खुलकर जिंदगी जी भैया। दस मैचों में लगातार दस जीत एक मीठे सपने की तरह थी और फिर फाइनल में हार बिल्कुल वैसी जैसे उस सपने वाली नींद का टूटना और हमारा उस असल जिंदगी में वापस लौटना जिस जिंदगी में सिर्फ दुख है और दर्द है, मम्मी के ताने हैं, पप्पा की डांट है और बॉस की चिक चिक है।
और आपको तो पता ही है, इन सारी चीजों का कोई एस्केप नहीं है, लेकिन वो 40-50 दिन जिसमें टीम इंडिया ने 10 मैच जीते वो यादगार रहेंगे। बुमराह, शमी, रोहित, कोहली, इन सब का शुक्रिया। अगर हम वर्ल्ड कप जीत जाते तो ये हमारे इस साल की सबसे बड़ी क्रिकेटिंग हाईलाइट होती, लेकिन अगर नहीं जीते तो क्या क्या आप गेस कर सकते हैं? चलो, सबसे बड़ी हाईलाइट है हमारे लिए कोलकाता और गुजरात का वो ipl मैच जिसे लाइव देखने वाले इस धरती के सबसे लकी।